नमस्कार दोस्तो, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल सुजय फेंटसी में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम लोग बात करने वाले हैं, आज का दिन का दूसरा मुकावला जो की पंजाब वोमेन और बेंगाल वोमेन के भीच में खेला जाना है इंपोर्टेट मैच है मेरे पॉइंट अभी उसे, अच्छा का समझ के चलोगे, इंवेस्टमेंट वगएरा टोटल कुछ समझोगे, तभी ही आपको ये मैच में अच्छा का सब विन कर सकते हो, और मेरे हीसाब से तो ये मैच में आप पक्का विन करने वाले हो, ठीक है, तो बोलोगे कमेंट सेक्षन में तो ही मैं इसका विडियो वगएरा कबर करूँगा, इस मैच को कबर करूँगा, टीम वगएरा दूँगा, ठीक है, तो आप हमारे कमेंट सेक्षन, इस विडियो के कमेंट सेक्षन में जरूरू बताना, अगर आपको चाहिए उस मैच का विड डिमन पर टीम आएंगे बनाने और फिर टीम बना करके हम लोग अपना काम वगएरा है सारा कुछ कर लेंगे तो चलो स्टैट्स के उपर चलते हैं पंजाब और बेंगाल ओमिन के भीच में खेला जाना है अब ही तक दोनों मैचेश विन्ट करके आ रहा है पंजाब वंएंगे टीम और यह सारे प्लेट आपको खिलते में दिख जाएंगे चलो इनके प्लेट के इनके स्टैट्स कोई रहा हूं हो चलो जल्ल दीक्रेंगे में आपको यहां से पणोके इस डिपर यहां सपना कर लेते रिदिमा अगवार आपको ODD में उपर देख लो performance है नीचे T20 का stat से इंका जो कि लास्ट में जो इनका recently दो मैचेज इन्होंने खेला है उसका मैंने यहाँ पर record दे रख था है ठीक है तो 34-22 यहाँ पर इन्होंने बना रखे हैं दो मैचेज में तो अच्छे कासा यह performance आपको choices और भी बन जाती है तो आपने टीम में ट्राइ कर लोगे रिसेंटली इनका record वी वो त अच्छा है 22 रने कावरन का पाड़े भी खेल रखे यह बंदी तो बिल्कुल भी आप इनको drop नहीं करोगे ठीक है उसके बाद यहाँ से नीतु सिंग परवीन खान खेल नहीं रही है अगर खेलेंगे तो भी तो स्टाट्स में आपको टेली नहीं पर बता दूंगा उसके बाद एक अनिका हुजा फर्स्ट में इंका बैटिंग गोलिंग ही कुछ नहीं आया सेकंड मैस में इनको सिर्फ एक ओपर ही बॉलिंग किया था तो मैं तो बोलूंगा करना वस लेकिन इससे पहला अगर इंका स्टाट्स देखोगे न वंडेका तो बहुत तगड़ा वाला है बंदी बॉलिंग नहीं कर रही पता नहीं क्यों नहीं कर रही बट अच्छे कासी बॉल अट आप इनको फोकस करना ठीक है ग्रैंटिंग जरूर रोटेट करना उसके वाले नीलम वि यहां से तो नीलम विस्ट है आपके लिए इंपॉर्डेंट पीक है चार चार उबर की बॉलिंग डाल रही है देठ में दालती है तो सबसे ज़्यादे इंपॉर्डेंट बात यहां से यह बन जाता है तो आप अपने इंको ट्री में रेट रोटेट करके ही चलना गजालना प्रियंका मलिक दो मैच में अच्छा का सा प्रफॉर्मेंस तीसरे पॉजिशन पर बैटिंग कर रही है और वन डॉण आ रही है एक तीस रन और शे रन का पारी यहाँ पर खेल रखी है रोने तो देखके चलोगे सुनीता सिंग है कुछ खास प्रफॉमेंस नहीं मदब खेल नहीं वाली नहीं है प्रगति सिंग के बारें बात करो तो यहाँ उनाईस रन जिरो विकेट है और हर्मन प्रीत कॉर्ड इंको कौर नहीं जानता भाई इंटरनेशनल प्लेयर चिद्धे को सूमी तरा नहीं और जसन प्रीत चाहल को तो ग्रेंडली में फोकस करना ठीक है और यहाँ से हर्मन प्रीत जो कॉर्ड है यह बंदी तो बहुत तगड़ी वाली है आपको तो इनको ड्रॉप करने का बात ही नहीं बनता है कैप्टन भास के टेंग के अच्छी कासी चोइसे के लिए आपके लिए रहने वाली है तो बिल्कुल भी आप ड्रॉप करके नहीं चलोगे इनको अपने टीम में ले करके चलोगे ठीक है यहां से मैंने सारा को समझा दिया है आई होप आप समझ गयोगे तो जो नेक्ट टीम रने वाली है बेंगाल ओमन की टीम चलो इनके बारे में जल्दी से डिसकस कर लेते हैं बिल्कुल भी आप इंको drop नहीं करोगे दिप्ती सर्मा तो भाई international player को नहीं जानता इंडिया टीम रिपर्जेंटर और अच्छी कासी performance एर बीबिल भी खेलती है तो आपने टीम में होने चाहिए ठीक है सारा कुछ मैंने यहाँ आप आपको बता दिया है रुमेली धर को भी drop नहीं कर रहा है आपको एक तो फस्स डान आ रही है प्लस चार्ड उपर की एक complete balling में डाल रही है तो आपके टीम में confirm जगा बनता है इंका इसमाली का इसवेल एस grand league दोनों में आप इंको focus करोगे ठीक है उसके बाद यहाँ से रीचागोश में विकट कीपिंग सेसंस आके लिए अच्छे काशी performance करती है दीख जाएंगी इनहीं को लेको रोटेटर के चलना अपने टीम में चाहो तो उसके बाद परना प्रभीर पॉल खेल नहीं रही है तो मैं बोलूँगा कि ग्रैली में focus करो धारा गुजर लास्ट ओले मैच में सोलर रंग का पारी खेल रही थी बैटिंग अटर बहुत जाद नीचे था तो मैं बोलूँगा कि आप इंको भी ग्रैली में focus करो और ओडीडी में इंका देखो कि तो कुछ खास performance है नहीं ठीक है भाई थक जाता हूं यार बोलते बोलते बहुत जाद हो जाता है ममता किसको खेलने रही है उसमिता गाउगली खेलने रही है तो यह दोनों को rotate नहीं कर रहे है खेलेंगे तो with stats में आपको टेलिगरां पे बता दूगा जिस उल्ताना है आपके लिए अच्छे कासी performance करते भी दीख सकती है बड़ दो ही ओबर डाल रही है भाई पहले बॉलिंग करेगी तो ही आप इनके बारे में सोचना वड़ना आप ट्राइ मत करना रुकमनीर वा है खेल नहीं रही है आप आंडा मोंडल खेल नहीं रही है दुख के दोनों खेल जाती है तो वित स्टैट्स में टेलिग्रा आपको बता दूगा स्रेसली आच है चारवड में एक विकेट इन्हों निकाल रहा था था विकेट लेस कभी कभी ही जाती है मतलब आपको ज्यादा तर बिकेट निकाल रही है और ओंडे में देखो इन्हो को फोकस करो ठीक है उसके बाद है स्रेया खारा और यहां से अंतारा विशनु पद्धजना और यहां से दीबादास कोई खास परफॉमेंस कर नहीं रही है भाई मतलब सौरी खेलनी वाली नहीं है तो इनके सारे प्लेट को ग्रेंटी में फोकस करोगे अगर खेलती भी है तो सबसे पहले मैं बताऊंगा कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंदा रही है और अभी तक आपने वीडियो का लाइक नहीं है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेर इकन दबाकर अल करके जूट जाना ताकि जब भी मैं बिडियो तेलों फर्स्ट इप्रेशन में आपको हमारी वीडियो मिल जाए रोजाना तीन से चाल वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगे मेरे इसी चैनल पर तो अगर आपको विसास नहीं तो चेक आट कर सकते हो ठीक है तो चलो जल्दी से चलते हैं पर वहां चलिको ल आपको रोटेट करना है नीचे सो कोई खास प्लेयर है नहीं जी ठीक है तो यहां से किसी को भी आपको रोटेट करके नहीं चलना है और राउंडर सेक्षन में मैंने ट्राइकर रखा है मीता पॉल रुमैली धर और दीप्ती सर्मा को तीनों मेरे लिइंपॉर्डन प्लेयर है पहले बॉलिंग करेंगी तो ही आप इंको रोटेट करना अगर पहले बैटिंग करती है तो फिर साइका इसाइक के साथ जाना ठीक है ति यह अभी के लिए हमारी टीम हो गई है जो कुछ बीच में बदलाव करूंगा आपको टेलीग्राम पे तो बता ही दूंगा तो इस पिंट करेगा हड़ प्लेयर के ऊपर भी थोड़ा देख के चलेंगे तो जो कुछ भी मैं चेंज करूंगा मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा तो चलो हम लोग जल्दी ही मिलेंगे निस वीडियो में नेम दर्टरिक और वीडियो के साथ तब तक लिए धन्यवाद अपना ख्याले के दूस्तों जाहिन